बेटा ये हमारा केस है Giffen गुड का, और Giffen गुड के केस में प्राइस कम होने पर डिमांड कम होती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ए बी शुरुआती बजट लाइन, ए सी बाद की बजट लाइन, ए सी के पैरेलल आप टी टी बजट लाइन बनाएंगे जो रियल इनकम को कांस्टेंट कर रही है और चेंज्ड प्राइसेस को दिखा रही है। अब यहाँ पर आप क्या करेंगे बेटा, क्योंकि यहाँ पे Income effect अधिक स्ट्रॉन्ग होता है, इंफीरियर गुड के केस में आपका Substitution effect अधिक स्ट्रॉन्ग है तो उसका गैप आप अधिक बनाएंगे। यहाँ पे Income effect अधिक स्ट्रॉन्ग है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, Substitution effect थोड़ा बनाएंगे। अब ये जो ए बी बजट लाइन है और टी टी जो बजट लाइन है, इस प्रकार से इंडिफरेंस कर्व बनाएंगे कि ये दोनों पे, दोनों बजट लाइन पे एक एक बिंदु पे टेंजेंट हो और ये बहुत पास में बनाएंगे। देखिए क्यू वन और क्यू टू, और इसकी वजह से Substitution effect क्या हुआ है, एल आर। Substitution effect हमेशा क्या कहता है कि प्राइस कम होने पर डिमांड बढ़ेगी, तो ये एल आर आपका Substitution effect है। और जब हम उसकी जो जितनी उसकी आय बढ़ी है उसके अकॉर्डिंग देखेंगे, प्राइस फॉल की वजह से जो उसकी आय बढ़ी है, तो अब उसके पास ये वाली बजट लाइन अवेलेबल है ए सी, और उसमें वो क्यू थ्री बिंदु पर इक्विलिब्रियम में होगा। क्योंकि गिफन गुड है तो प्राइस कम होने से डिमांड कम हो जाती है, तो के आर आपका टोटल Income effect है, क्योंकि ये हम रियल इनकम जब कांस्टेंट है उसके अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं। और अब जब उसकी इनकम उसको रिटर्न कर देंगे और तब हम सिचुएशन देखते हैं तो वो आपका क्या हो जाएगा, के आर या आर के जो भी लिखा हुआ है आपका यहाँ पे, ये आर के आपका क्योंकि यहाँ से यहाँ कम हुई है आर के, तो ये आपका Income effect है। यहाँ Income effect अधिक स्ट्रांग है। अब आर के क्वांटिटी कम हुई है और एल आर बढ़ी है। अब इनको हम देखेंगे कि हमारा नेगेटिव वाला पोर्शन अधिक है, नेगेटिव वाला पोर्शन अधिक है Income effect वाला, तो अब हम इसको क्या कह सकते हैं, Price effect कितना हुआ, एल के, हमारी इतनी क्वांटिटी कम हुई है। शुरुआती जो हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट के अकॉर्डिंग ओ एल क्वांटिटी है और अब ओ के क्वांटिटी है, तो ये जो एल के क्वांटिटी कम हुई है ये हमारा Price effect है।
Substitution effect यहाँ बहुत कम बनाएंगे। और जो जैसे पिछले डायग्राम में हमने बात किया था कि जो ये दो इक्विलिब्रियम पॉइंट है उनके बीच में था इंफीरियर गुड का यहाँ का पॉइंट। अब यहाँ पे ये दो तो इधर ही रहेंगे, पहला इधर और दूसरा उसके राइट में, लेकिन जो Income effect वाला आपने पॉइंट बनाना है वो Q1 के लेफ्ट में बनाना है, Q1 के लेफ्ट में बनाना है, तभी हम बता पाएंगे कि Income effect का अधिक प्रभाव है और उसकी वजह से कुल कंजम्पशन जो है एक्स वस्तु की वो कम हो रही है। तो एल के आपका Price effect है।